अस्सलाम वालेकुम आज मैं आप लोगों के साथ चिकन momos ki recipe शेयर करने जा रही हूँ, जो कि स्ट्रीट स्टाइल है। और इसके साथ में लाल वाली तीखी चटनी जो momos के साथ खाई जाती है, ये बहुत टेस्टी बनी है। एक बार ये recipe ज़रूर ट्राई करें, मुझे उम्मीद है ये आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो वीडियो को पूरा देखा करें और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में डेढ़ कप मैदा लिया है। ये वज़न में लगभग 200 ग्राम है और इसमें आधा छोटा चम्मच नमक मैंने डाल दिया है और दो छोटे चम्मच तेल डाला है और इसे मिला दिया। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है। आटा बहुत सख्त नहीं गूंदना है, ना ही बहुत ज़्यादा नरम गूंदना है, मीडियम हो। तो देखिए आटे को मैंने अच्छे से गूंथ लिया है और ये बिल्कुल चिकना हो गया है। अब इस पर तेल लगाएं और इसे ढक के 10 से 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने 200 ग्राम चिकन का कीमा लिया है। आप Mutton का भी ले सकते हैं या बीफ का भी ले सकते हैं। और इसमें दो मीडियम साइज़ की मैंने बारीक कटी हुई प्याज डाली है, ये लगभग 150 ग्राम है। और इसमें एक चौथाई कप धनिया पत्ती डाल दी है और एक छोटा चम्मच लहसुन ग्रेट करके डाला है और एक छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक और एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। आप इन सब चीज़ों का पेस्ट भी डाल सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच सोया सॉस और दो बड़े चम्मच घी डाला है। अगर आपके पास बटर हो तो आप ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है। अब हमारी स्टफिंग तैयार है। अब इसे ढक के साइड पे रख देते हैं। तो चलिए अब हम momos chutney बना लेते हैं, जो कि बिल्कुल ऑथेंटिक है। इसके लिए मैंने पैन में एक बड़े चम्मच तेल डाला है और इसमें 8 से 9 लहसुन की कलियां, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 कश्मीरी सूखी लाल मिर्च और इन सबको 1 से 2 मिनट तक भून लेना है। कश्मीरी मिर्च थोड़ी कम तीखी होती है। अगर आपके पास नॉर्मल वाली सूखी लाल मिर्च है तो इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम कर सकते हैं, जितना आप तीखा पसंद करते हैं। अब इसमें एक छोटा चम्मच मैंने तिल डाला है और दो बड़े चम्मच बारीक कटी प्याज और दो बड़े चम्मच के लगभग धनिया के डंठल। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इन सब चीज़ों को 2 से 3 मिनट तक भून लेना है।
अब इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर डाल दिया और इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक। और अब इन सब चीज़ों को सॉफ्ट होने तक हमें पकाना है। सिर्फ धीमी आंच पे पकाएं ताकि सारी चीज़ें बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं। थोड़ा सा मैंने रेड फूड कलर डाला है, ये ऑप्शनल है, लेकिन मार्केट में ये डलता है जिससे कि कलर देखने में अच्छा लगता है। तो देखिए सारी चीज़ें बिल्कुल सॉफ्ट हो गई हैं। तो अब हम आँच को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। एक बार momos की चटनी इस तरह से बनाकर ज़रूर देखें। मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आपने अभी तक momos की ऐसी चटनी नहीं खाई होगी। ये इतनी टेस्टी बनी थी। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे बारीक पीस लें। तो देखिए बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल हमारी momo की चटनी बनके तैयार है। ये बहुत टेस्टी लगती है। एक बार इस तरह से ज़रूर बनाएं। आप इसे पूरी, चपाती, पराठे और बिरयानी के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लग रही थी। तो चलिए अब हम आटे को देख लेते हैं। तो देखिए हमारा आटा बिल्कुल सेट हो गया है। अब इसकी हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं। बिल्कुल छोटी-छोटी बनाना है, जितना लेमन की साइज़ की। अब इसमें मैंने थोड़ा सा सूखा मैदा लगा लिया है और इसे पतला बेल लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे बेल लिया है। अब इस पर एक बड़े चम्मच के लगभग स्टफिंग डालें और momos की डिज़ाइन बना लेते हैं। मार्केट में कई तरह की डिज़ाइन बनती है, मैंने भी कई तरह की ट्राई किया है। आपको जो आसान लगे आप उस तरह से बना सकते हैं। बहुत मुश्किल नहीं है बनाना। अगर एक से दो बार आप बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आप भी आसानी से बना सकेंगे। मुझे भी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है। तो देखिए एक डिज़ाइन बन के तैयार है। तो दूसरी अब डिज़ाइन को बना लेते हैं। अगर मेरी recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी दबाना ना भूलें, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं आपके पास उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो देखिए इस तरह से करके आप भी आसानी से बना सकते हैं। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, आप प्लीज़ आप लोग कमेंट किया करिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है।
तो देखिए इस तरह से सारे momos तैयार कर लेते हैं। तो चलिए अब हम इसे स्टीम देते हैं। मैंने नीचे एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और उसके ऊपर कोई भी स्टील की चलनी या जाली जो भी हो आपके पास हो उसको रख देते हैं और इसको तेल से अच्छे से चिकना कर लेते हैं जिससे कि momos उसमें चिपके नहीं। अब इसमें एक एक करके momos को रख लेते हैं। थोड़ा दूर दूर पर ही रखें ताकि ये आपस में चिपके नहीं। और इसे आठ से दस मिनट के लिए ढक के पका लेते हैं। तो देखिए आठ से दस मिनट बाद हमारा momos बन के तैयार है। अब इसे निकाल लेते हैं। तो देखिए हमारा चिकन momos बन के तैयार है। ये बहुत टेस्टी बना था और इसकी चटनी तो बिल्कुल लाजवाब थी। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं और नीचे कमेंट में बताएं कि मेरी recipe आप लोगों को कैसी लगी। और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक कर दें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और इसे शेयर भी कर दें। तो देखिए अंदर से बहुत जूसी है। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।